में खाई बैनों सभाके आगाँ चोड़ती मेरे को मिनफाप चाहिए मेरा रोड पर हे रही इनके साथ भी सो ही मेरे मेरे बाप को में मजा दूंगा अपने बाप परन है मेरे तीकर इसके फुरूत सम्मEND है साधी बादमोई थी मेरी फोतन की पहले उती इसके बाद में इन्ना फंबंद कर लिए अगर मेरे पीछे देखोगा यहां पर बोर्ड बना है सांसद पदम श्री हांसराज हांसी का जो कि यहां के सांसद हैं और इनके दफ्तर पे एक महिला गोहार लगाने गई थी अपनी समस पहले किसी महिला से पहले तो अवैद संब्द बनाए पिर अपनी बहाबी से अवैद संब्द बनाए और उनका जो पहली वाली वाली जो बेटा है वह गे का है उससे जो हमना तीन तीन लोगों से अवैज संबन बनाने के बाद उस खूसर बुड़े ने एक महिला को देखो ये बुजरुक वो महिला है बुजरुक माता जी है इनको छोड़ दिया है और इनको बे सहारा कर दिया है इनको घर से निकाल दिया है और ये इनकी बता रहे हैं बहु है और ये उस husband के जो इनके husband हैं उनके छोटे भाई हैं अब यह लोग यहाँ पर पहुचे थे अपनी समस्या को ले करके हंसराज हंसी के पास सांसाजी के पास यह सोचके कि शायद यहाँ से कोई मदद मिल चकेगी लेकिन जब यह दफतर से महिला निकल रही थी यह बहुत रो रही थी तब मझे लगा कि मैंने का एक बार इनकी बात सुनीजे और चाहूँ आएक बार वीडियो को पूरा देख लेना इनकी पूरी बात सुन लेना कि अवैद सम्मंद की कहानी कहां से शुरू हुई थी और कहां पे जाके इन लोगों की कहानी खतम हुई है या नहीं हुई है क्य हाँ जी सरोज अब क्या नाम आपका मेरे नाम कवीता तोमर है मेरे पती का नाम में अंदर सिंग तोमर है कहां रहते हो आप हम फोड़ा फैक्टर रोनी रहते हैं अब पूरी बात बताओ किस बात को ले करके आप यहां पर आए थे और क्या आपके साथ हुए शुरू से में थ तंगे मर गी वो तंगा आका क्यों मर घी उफकी बीबी के फात में मेरे पती के फमांद हो ग Sickly को देख लिया तो वह मर गई वह मर भी फिर मेरे साथ में साद्धिकरी फदी करने के बाद मैं तीन महिन्ने बाद मेरी साथ में भी यही पर्यकरम करने चाया हुए उप भाइन धरम पालने तो मैं नहीं मानी मेरे को घरते निकाल दियागा फिर मेरे को दिली में छोड़ दियागा मैं आता जाता रहूंगा कुछ दिन के बाद मैं आया मेरे पेट में उसका बेटा था योगेश तोमर तोमर था फिर आया फिर चलागा फिर उसके बाद में पंकश तोमर प चोड़ दिया मेरे को मनलब इतनी ओरतों के फात्मा उफके फंमंद है अग मैं बता नहीं सकती फोटू भी रखी हुई एरपोर्ट पर राजीव गांदी में नोकरी करी महापे भी गैर ओरतों के जो नोकरी के लिए आई मजबूर और उनके फात्मा भी उनने गैर फंमंद ब सरा लटार हो गया लटार होगा वह फंड भी इसने पता नहीं कहां दिया कहां नहीं दो लाक रुपे इसने लोल लिया उसमेते इस्टीट बैंक यह पैंसन पर वह भी इसने जो भोगा के लेका नहीं कहां लेका 117 आई मिरे लड़के की वह हुए जब इसका लड़का पकड बच्चु पे रहम करके लुआ लई लुआ लई कमरा लुआ दिया भागी रात को रात को भागी कमरा ले लिया महां पर फादरे में पीछे पीछे यू चलागा इसने अपना लड़का ठारा लाक रुपे लगा कर शीलू छुटाया अजे कहने लगया मेरा लड़का बंद है वो छुटा दिया मेरे ना का कोई पैफान नहीं है फिर उसके पास चलागा फिर वहां पे लड़ाई जगडे थाने में पकड़ागा अज के लड़के के पासमा त्यार पकड़े गए शीलू अजे के अमर जित भी पकड़ागा अज का बतिज्जा फिर मेरे पासमा आकर रो खाली करवा दो तुमारे पती गलत संब्ध ए उसके बाद में फिर साध्रेश चले गए उसके बाद में फिर मेरे गाए फिर मैं बादली गाउं में पंपड़ का मकान दुआ María भीन के गैर संब्द ये लड़ाई जगड़े फिर मेरे पासुमा पांच छे मिनने मेरे और पा पास में कोई साधन नहीं है उफ का भाई हैंडी कैप है काड़ू नाम काड़ू की कुली भी टूट चुकी है कहता है वो मरानी के थाने में जो भाई भाई को नहीं देख सकता तो मुझे क्या देख कागा मैं तो दूफरे की जाई हूँ पर मेरे को इंसाब चाहिए मैं ठाइ पर मोद राठी मरवाया फिर अजीत के मेरे पती के साथ में फम्मन अजीत एक लाख रुपे का अप्पो अजीत बावली गाओं बागपत बढ़ो जेड में हैं बरेली कहता है इसकी बीबी है वो मेरे पती की बीबी है हमने फबने वो नंगे बिलकुल कपड़े भी नहीं हमने पकड़ी वो भला जेड परकास को क्या लालचे मेरे पती से जो मेरे पती की भाग भाग का कोड़ी बरता है फोन करके कहता है क्या करा जेड परकास क्या करता है जो अपनी बीबी को मेरे पती के फात्मे फुलारा है वो मैं कहा जाओंगी उसको इतनी कमाई चाहती है उ मेरे पती की पैंसन खा रहा है, कमाई खा रहा है, एक मेरी जिठानी थी, मंगते की बव, 20 साल पहला गोडी ता मारी उसकी जमीन हड़ा पली इनुने, उसके बाद मेरी दीदी, मेरी सोकन थी, नारे की किरसना, वो तेल चिड़क का मर्गी जड़क है, पन्नु की बव, जेट क लड़के की वो थेल पी का मरगी यह पहुत्ब लगर में फुलतान की बीबी इसके भाई की बीबी वो भी कैंसर हो का मरगी लात मारते थे मुके मारते थे जोते गाओं ते चूरी भगा के लिए थे वो भी नही रहने दी तो औरतों तो थे सम्मन्द करते हैं, उनको मारते हैं, कहता है मेरे को छोटी-छोटी लड़किया चाहिए, जिन माताओं को हम पूझते हैं, तो कैसा पती है वियु, मैं अंदर सिंग तोमर हैं, अरे कहीं का तोमर है, अपने लड़के के साथ मैं गलत सम्मन्द बणा रख खे कहता है मेरा लड़का तो कहां जाओ मैं इसके इतनी होड़ ते इतने किनार थे तो मैं चाहता है मेरा लड़का इसका लड़का कोई का पार उसकी फोटो दिखआ जिसके साथ के संब्बन है यह रही, क्या ना माईहनका, अजे शीलू, पिकाना अब जСे आप हो, पिकाना गे आप खीना हो, इनके सदेए Heirm powered लड़का और ही यह गढ़के कर्णार में की जब ना मेंडम होतु है? तू तो बुड़ी ठेरी है तू तो बुड़ी होगी मैं तो जुवान हूँ ये बोला था ये बोला इस लड़के ने और जब कि ये खुद गे है मैं बता दूं आपको इस महिला ने इनका जो कहना है इन माता जी का जो कहना है कि ये लड़का है जो अपने ही पिता जी को कहता है कि मैं आपको खुश करूँगा कि मेरी माँ क्या खुश करेगी आपको यही कह रहा है मेरे कोड़ी पता नहीं इतनी गंदी मैं बता नहीं सकती सर सोरी सब को मातों बेनों फोरी इनकी गाली में बता नहीं सकती मेरे को इतनी उप्रोज मारी उप के बाद में इनुने वा पर गाजियाबाद नार महसें सब्सक्राइब के वा गांख्यूरल के यह बराइब पर जन के दन इसकी भावी है, मैं तो जिठानी नहीं कहूंगी, फोतन है मेरे पती कह रखता है, ये मेरा पती है, ये इसको रखता है, कहता है मेरी भाबी, भाबी नहीं है इसकी रखे लेया, कहता है इसका फिच्वाड़ा बहुत भारी है, अलाँ मैं बता दूं आपको देखो हमने आपने इनकी पूरी बात संव यह इनके छोटे भाई आपके बड़े बाई के उपर आरोब लगा रही है यह सही कहरें गलत के बिल्कुल सही कहरें है क्या बताऊगे कैसे हैं आपके बड़े भाई और बहुत ही गलत है यहां रहा वो इतने इसका लड़का जेल में रहा इतने अपना मतलब निकाला उतना है और जो उसका लड़का छूटका आगया कुछ दिन के बाद में फिर बाग जागा उनके अनेक महिलाओं के साथ हैं अवे संब्द हाँ बिलकुल है बता दूं आपको इस तरह इनकी अगर देखोगे यह महिला इनकी बहुरानी है यहां पर यह भी पहुंची है क्या नम आपका मेरा भावना जी बताओ जो आपके सासुमा आरोब लगा रही है अपने हजबेंड के उपर या आपके सामने जो हमने देखा हुआ है वहीं बता रहे हैं आपके सा पर अपनी गुहार लेके आए सांसद मोदे जी क्या रहा है सर जी मैं हाड की बिमार हूँ जब यू मेरे को छोड़के गया तो मैं टैंसन में हाड की बीमार होगी इस ने मेरे गलत संब्द भी बनाने चाहे लोगों से पर मैं सींभाड़ गी आपको और लोगों से संब्द संब्द बनाने चाहे का है औरते कमा का का यह तो भी खा सकती है यू पता नहीं मेरेको कहा कहा लेका गालिना गलत संब्द है बढ़ाए मेरे को बवाना लेकर एक बुड़े के दो रगा, इनने महां ते पचास अजार रुपे लिए वो बुड़ा मर गया, मेरे को दिखाया, बतलब मैं बचगी अपनी इच्छत बचा ली, उसको कहके कहरे दुबारे लेका हूँगा, उसको पचास अजार रुपे न उ साल छोटी हूँ, इसकी सतर साल उमर मेरी पचाफ, मेरे में कमी क्या है, इसने जो मेरी फात्मे ऐसे किया, जब इसकी बीबी मरगी थी, इसके सम्मंद फरोजते थे, वकील की लुगाई थे, तो इनने मेरे ता साधी क्यों करी, हां सर, ठाइश साल पहले जब मेरी साधी हु सब्सक्राइब करके तो मेरे जेट को इस तbane आ पतिकी दोलत हड़ạtना चाहता है हमारे को फूकर देखना नहीं चाहता है अपनी बीबी से उपनी बीबी को इनने पता निकिस-किस को रखवाता है कहता है तुम मेरे बारे में बोलौां मैं तुम्हारे पिछवाड़े माफ है तुझे उसमर्वा देंगे हम बाकिया मैं चाहूं आपने पूरी बात सुनी कि कितने वाकई अवैद तरीके से हजबन संबंद बने अने को महिलाओं के साथ संबंद भाई निका सिधा सिधा रहो पर बकायदा इनकी जो अपने जो सोतन है अपने शारीरिक संबंद बना करके खुश कर दूँआ चाहूं एक बार यहां पर जब यह हंसरा जंजी के पास पहुंचे इन से उमीद करूँआ कि यह इस विशे पर जो भी इन से मदद हो सकती वो करें और चाहूं आला अदिकारियों से भी पुलिस अदिकारी से भी दिल्ल harasser क्राओन करें जा जो मैं काम करूं की मेरे मेरे जेट ने मेरी फात में बहुत गया पहले भी इसने में घर से निकल वायी ती थाइस साल पहले यह पता नि क्या क्या चाहता है ड़कोन को नहीं रहने देता यूब इतना बड़ा लाल्ची है इसने इसके लड़के ही बदमास बनाए इनना हथियार इसके दोन्नों लड़कों के हाथ में दिया अपने लड़के इनना भार पढ़ाए लिकाए अमरीका भेद्ये मेरे पती की फारी कमाई खाता है अपनी ओरत की आड़